नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभाष। दोस्तों, यदि हम बिहार से किसी भी शहर के लिए सबसे ज़्यादा ट्रेनों की डिमांड की बात करें तो वो शहर है दिल्ली, जहां से बिहार के हर क्षेत्र के लिए ट्रेनों की डिमांड होती रहती है। और दोस्तों, पिछले कुछ सालों में यह देखा गया है कि जब से हमारी रेलवे ने स्लीपर और जनरल के डब्बों को कम किया है, इन डब्बों की ट्रेनों की जो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। हमारी जो रेलवे है वो वंदे भारत जनसाधारण एक्सप्रेस भी बना रही है, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ जनरल के डब्बे देखने को मिलेंगे जो कि हाई स्पीड होंगे। अगले साल तक ये ट्रेनें चालू होंगी, लेकिन दोस्तों उससे पहले यहाँ पे रेलवे ने बिहार को एक बड़ी सौगात दी है और बिहार के चार अलग अलग रेलवे स्टेशन से चार जोड़ी नई ट्रेन की सौगात दी है, जिसमें एक अंत्योदय एक्सप्रेस भी है। दोस्तों, आज हम इसी पे बात करेंगे कि कौन सी है ये ट्रेन, कहां से कहां तक के लिए चलेगी। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं चाहूंगा कि यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और रेलवे के इस फैसले पे आपकी क्या राय है जरूर बताएं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें ट्रेनों की, तो जो सबसे पहली ट्रेन है वह है उत्तर बिहार के जयनगर रेलवे स्टेशन से हमारी रेलवे चलाने जा रही है। जयनगर से आनंद विहार रेलवे स्टेशन के बीच में नई अंत्योदय एक्सप्रेस। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे इसकी कोच संरचना की बात करें तो इसमें 20 डब्बे रहने वाले हैं जनरल क्लास के। कोई भी सेकंड एसी, फर्स्ट एसी या फिर स्लीपर का डब्बा इस ट्रेन में नहीं रहेगा। ये ट्रेन जयनगर से खुलने के बाद वाया दरभंगा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, छपरा, गोंडा, मुरादाबाद के रास्ते आनंद विहार टर्मिनल तक जाएगी। ये ट्रेन एक वीकली ट्रेन होगी जो कि मंगलवार को जयनगर से चलेगी और वहीं ये ट्रेन आनंद विहार टर्मिनल से बुधवार को चलने वाली है। दोस्तों, यहाँ पे जो दूसरी ट्रेन है यह है गया से आनंद विहार टर्मिनल के लिए त्रिसप्ताहिक, यानी कि सप्ताह में तीन दिन चलने वाली ट्रेन, जो कि गया से सोमवार, बुधवार, शुक्रवार को आनंद विहार टर्मिनल से मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को चलने वाली है। इस ट्रेन में आपको सभी प्रकार के डब्बे देखने को मिलेंगे, general, sleeper, third AC, second AC. इसके अलावा पटना से आनंद विहार के लिए द्विसाप्ताहिक एक ट्रेन दी गई है जो कि गुरुवार और रविवार को पटना से, वहीं आनंद विहार टर्मिनल से शुक्रवार और सोमवार को चलने वाली है। इसमें भी सभी प्रकार के डब्बे रहने वाले हैं। और यहाँ पे जो अंतिम नंबर पे ट्रेन है, ये भी ट्रेन पटना से आनंद विहार के लिए ही है। सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन दी गई है जो कि हर शनिवार को चलेगी पटना से और वहीं आनंद विहार से ये ट्रेन चलने वाली है सिर्फ और सिर्फ रविवार को। दोस्तों, ये जो सभी की सभी ट्रेन है छठ स्पेशल ट्रेन है जिसकी नोटिफिकेशन आ चुकी है। आप यदि आप प्रॉपर डिटेल देखना चाहें चाहते हैं कि किस किस डेट को ये ट्रेनें चलेंगी तो आप मुझसे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे मैसेज करके पूरी लिस्ट पा सकते हैं। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नहीं मिलेंगे वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।